अच्छा करो स्टार्ट। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे educational प्लेटफॉर्म के ऊपर। देखिएगा फ्रेंड्स, हम बात कर रहे थे बेसिक्स ऑफ इंग्लिश की और इसकी जो फर्स्ट क्लास है हमने कर ली है। और अभी तक यदि आपने वो फर्स्ट क्लास नहीं देखी है तो सबसे पहले जाइएगा और फर्स्ट क्लास जो हमारी है इसी नाम से है, बेसिक्स ऑफ इंग्लिश के नाम से, पार्ट वन के नाम, मतलब पार्ट वन दे रखा है उसके अंदर, उसको देखे और फिर पता चलेगा आपको कि बेसिक्स जो है वो हमने क्लास स्टार्ट कर चुकी है और उसी के ऊपर हम नेक्स्ट क्लास जो है लेके चल रहे हैं। देखिएगा बेसिक्स के बिना इंग्लिश जो है आप नहीं कर पाओगे, ठीक है। इसलिए मैं आपको कॉन्फिडेंस के साथ कह सकता हूं कि यदि आप इसको कंटिन्यू देखोगे, बेसिक्स को कंटिन्यू देखोगे, तो उसके बाद जो हमारे टॉपिक्स चलेंगे उन टॉपिक्स के अंदर आप क्लियर कर सकते हो, ठीक है ना। एसएससी हो चाहे LDC हो चाहे CET हो, ठीक है ना। स्पेशल जो इंग्लिश क्लासेज है जो हमारी चल रही है और भी हमारी क्लासेस इस चैनल के ऊपर चल रही है, आप देख सकते हैं, जीके, ठीक है ना, मैथ्स, इनकी जो क्लासेज है कंटिन्यू है, ठीक है ना। तो देखिएगा दोस्तों, अब नेक्स्ट जो है हमारा, इसके अंदर हम बात करेंगे कुछ जो पिछली क्लास में हमने किया था उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। तो देखो एक बार पिछले वाला देख लेते हैं। देखो अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि पहले हमने जो ये क्लास थी पहले वाली, इसमें हमने देखा क्या कि कहने का मतलब कि पहले वाली जो क्लास थी उसके अंदर हमने देखा कि इंग्लिश जो है है क्या। सबसे पहले हमने देखा, अब आप बोलोगे सर इंग्लिश तो इंग्लिश है, वो तो मुझे पता है इंग्लिश है, लेकिन ये मतलब इसका मीनिंग क्या होगा हमारे सामने, मतलब इसको हम समझे तो कैसे समझे। देखिएगा इंग्लिश जो है वो हमारा जो है इंग्लिश एक लैंग्वेज है। इंग्लिश क्या है? एक लैंग्वेज है। और उसी लैंग्वेज को लेकर जो इंग्लिश जो लैंग्वेज है उस लैंग्वेज को लेकर हम बात करेंगे आज। और मैंने पहले भी आपको बताया था कि जो इंग्लिश है वो एक लैंग्वेज है और इस लैंग्वेज कहां से आई है लैंग्वेज, ठीक है ना, ये भी मैंने आपको बताया था, अल्फाबेट, कहां से? अल्फाबेट ना। और यदि हम देखो ये इसको लैंग्वेज की दृष्टि से पढ़ते हैं, एज ए सब्जेक्ट यदि हम पढ़ते हैं, है ना, सब्जेक्ट जो है ना मैथ वगैरह, है ना, साइंस वगैरह, सोशल साइंस, ये सब्जेक्ट है, लेकिन हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत जो है ये लैंग्वेज है। और लैंग्वेज को सीखने का एक सबसे बड़ा तरीका है कि जितना आप इसका यूज करोगे उतना ही ज्यादा आपको सीखने को मिलेगा। अब जो हमने देखा अल्फाबेट हमने देखी और अल्फाबेट के दो टाइप मैंने आपको बताए, ठीक है ना, वोवेल और कॉन्सोनेंट्स।
है ना, वोवल और कॉन्सोनेंट्स। 5 जो थे वोवल्स थे और 21 जो थे वो कॉन्सोनेंट्स थे, ठीक है ना। इनसे मिलकर जो बना वो क्या बना, वर्ड बना। ये मैंने जो है ना डिटेल से पिछली वाली क्लास में बता दिया, आप इसको देख सकते हैं पीछे जाके। वर्ड के बाद में वर्ड कैसे बनता है, ठीक है ना, वो फ्रेज पूरा डिटेल से मैंने बताया आपको, वर्ड क्या है, फ्रेज क्या है, ठीक है ना। इसके बाद हमने देखा फ्रेज के बाद में हमने देखा है ना सेंटेंस जो होता है क्या होता है, सेंटेंस की हमने बात की। और सेंटेंस के स्ट्रक्चर के अंदर हमने देखा subject plus verb plus object या जो भी है कॉम्प्लीमेंट, ऐसा कुछ देखा, ठीक है ना। उसके अंदर सब्जेक्ट की मैंने बात की आपके सामने, तो जो सब्जेक्ट है वो there are two types of subject, ठीक है ना। सब्जेक्ट के जो है टू टाइप्स मैंने दिए, ठीक है, कौन कौन से दिए, सब्जेक्ट के टू टाइप दिए। देखिएगा यहाँ हम इसके कलर देखते हैं, इसका देखो ये देखते हैं सब्जेक्ट के हमने टू टाइप देखे, एक तो सिंगुलर सब्जेक्ट और एक प्लूरल सब्जेक्ट, ठीक है ना। अब सब्जेक्ट जो है नाउन हो सकता है या प्रोनाउन हो सकता है, ठीक है ना, ये जो सब्जेक्ट हो सकते हैं। तो अब सब्जेक्ट जो है ना, नाउन क्या होते हैं, noun is the naming word. जितने भी नेमिंग वर्ड्स, नाउन की एक सिंपल डेफिनेशन आपको बताऊं, जो भी आपको दिखाई दे रहा है वो सब कुछ नाउन है, ठीक है ना। तो अब देखो ये मैंने बताया आपको। इसके बाद हमने देखे वर्ब देखे, और वर्ब के अंदर, ठीक है, finite verbs, non finite verbs की हम बात कर रहे थे। फाइनाइट वर्ब्स कौन सी होती है, नॉन फाइनाइट वर्ब्स कौन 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 सी होती है। तो फाइनाइट वर्ब्स मैंने बता दिया था, जो टेंस और वर्ब और पर्सन के अकॉर्डिंग चेंज हो जाती है वो फाइनाइट वर्ब्स होती है, ठीक है ना। अब हम बात करेंगे नॉन फाइनाइट वर्ब्स की। देखो नॉन फाइनाइट जो वर्ब्स है उनकी बात करेंगे, पीछे वाला पेज रह गया। नॉन फाइनाइट जो वर्ब्स है उनकी हम बात करेंगे। देखो यहाँ पर दे रखा है नॉन फाइनाइट वर्ब्स। देखो नॉन फाइनाइट वर्ब्स जो है वो हमारी कितने टाइप की है, थ्री टाइप की है। कितने टाइप की, थ्री टाइप की, ठीक है। Non finite verbs are of three types, ठीक है ना। फर्स्ट कौन सी है, इन्फिनेटिव होगी पहला तो, यानी ऐसी वर्ब्स जिसके ऊपर टेंस या कोई भी पर्सन, ठीक है ना, ये नंबर इन जेंडर का, इसके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता है। एग्जाम्पल मैं आपको पेश करूंगा, आपको पता चल जाएगा कि इन नॉन फाइनाइट वर्ब्स कौन कौन सी होती है, ठीक है। तो नॉन फाइनाइट वर्ब्स हमारी तीन मतलब टाइप से हम पढ़ेंगे। पहली होगी इन्फिनेटिव, फिर होगा पार्टिसिपल्स और फिर होगा जेरेंड। इन्फिनेटिव क्या होता है, इन्फिनेटिव जो होता है एक तो टू इन्फिनेटिव होता है और एक होता है बेर इन्फिनेटिव। टू का मतलब होता है टू के साथ यदि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आपको नजर आ रही है, टू के साथ यदि आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नजर आ रही है, ठीक है ना, यानी टू we one दिख रहा है अपने को, इसका मतलब ये एक्टिव सेंटेंस में है, और पैसिव में दिखेगा to be plus verb third form दिखेगी, वो इन्फिनेटिव है, है ना। अब कैसे देखो, I want, I want to really go to a picnic this Sunday. कहने का मतलब यहां पर मैं बात करूं तो देखिएगा टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, यानी टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, टू इन्फिनिटिव होगा उसके अंदर, ठीक है ना। तो I want to really to go a picnic this Sunday, यानी इस संडे को मैं कहाँ जाना चाहता हूं। कहने का मतलब हिंदी से मतलब नहीं अपने को कि जो टेंस के अकॉर्डिंग चेंज हो जाए, ठीक है, उसको बोलते हैं। तो यहां पर देखो आई, मैंने एक सेंटेंस लिखा, I have to play, I have to play. अब देखो यहां जो आई है सब्जेक्ट है, हैव जो यहां है, यहां पर हैव टू जो है ना इसका मीनिंग अलग ही निकलता है। तो लेकिन यहां पर जो टू प्ले है ना, ये जो है ना, जैसे मान लो इसमें ये लिख दिया या इसके बाद यहां दूसरा सेंटेंस लिखूं ही हैज टू प्ले। अब आप देखेंगे दोनों सेंटेंसेस में जो टू प्ले है ना सेम रहा है, मतलब इसमें कोई चेंज नहीं हुआ, नॉन फाइनाइट है इसका मतलब। फाइनाइट का मतलब टेंस और नंबर सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज हो जाता है, उसको फाइनाइट बोलते हैं। ये देखो इसके ऊपर सब्जेक्ट आई था तब भी टू प्ले था और ही था तब भी टू प्ले ही है, तो इसको बोलते हैं फाइनाइट वर्ब्स। ये सिंपल सा हमने डिटेल से नहीं पढ़ रहे हैं, बेसिक बता रहा हूँ, कहने का मतलब ये होती है, ऐसी ऐसी होती है। अब मैंने लिखा है इसके अंदर यहाँ पर बेर इन्फिनेटिव इन वर्ब्स और ऑक्सिलरी वर्ब्स के बाद आने वाली इन्फिनेटिव का टू साइलेंट होता है, यानी कुछ ऐसी वर्ब्स होती है यानी जिनके बाद ऐसी वर्ब्स होती है या ऐसी ऑक्सिलरी वर्ब्स, ऑक्सिलरी वर्ब्स होती है जिनके बाद यदि इन्फिनेटिव होगा तो उसमें टू नहीं आएगा, मतलब टू साइलेंट होगा वो। तो कैसे देखेगा आगे, अब वो वर्ब्स कौन कौन सी है देख सकते हैं अपन यहाँ पर, देखो आगे। अब यहां दे रखा है let, make, see, hear, feel, watch, notice, help, would, should better, rather than, had better, needn't, daren't, ये आ रखा है। यानी ये वर्ब्स ऐसी है, इन वर्ब्स के बाद यदि आपको है ना मतलब कोई भी इन्फिनेटिव आ रहा है तो उसके अंदर टू नहीं आएगा, ठीक है ना, केवल वी वन आएगा, केवल वी वन आएगा। देखो कैसे, आई हेल्प, हेल्प आया, हेल्प के बाद में ऑब्जेक्ट आया और यहां फिर वर्ब आ रही है। अब यहां पे आना चाहिए टू इन्फिनेटिव, लेकिन इस हेल्प की वजह से ये वर्ब ऐसी है जिसके बाद टू इन्फिनेटिव नहीं आएगा, केवल वी वन ही आएगा, यानी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आएगी। यहां देखो वॉच ऑब्जेक्ट आ रहा है मी, और इसके बाद ये आ रहा है प्ले। यहां प्ले वर्ब नहीं है, ठीक है ना, इन्फिनेटिव है, लेकिन ये बेर इन्फिनेटिव है। कैसा इन्फिनेटिव है? बेर इन्फिनेटिव है, यानी इस वर्ब के बाद यदि हमें कोई भी वर्ब लिखनी है तो टू इन्फिनेटिव नहीं आएगा, बेर इन्फिनेटिव, यानी उसके साथ टू साइलेंट रहेगा। इसी प्रकार से यहाँ लेट आया, देखो लेट मैंने यहाँ बताया, लेट यदि वर्ब आती है तो उसके बाद टू मतलब इन्फिनेटिव के अंदर टू नहीं आता है। लेट और ये ऑब्जेक्ट हो गया, यहाँ गो आ रहा है तो उसका मतलब केवल गो लिखा है हमने, इसके साथ टू गो नहीं लिखा, क्यों? क्योंकि टू साइलेंट रहेगा। तो ये ध्यान रखेंगे, इसको हम बोलते हैं बेर इन्फिनेटिव, यानी बेर का मतलब होता है के बिना, या बेर के साथ, टू इन्फिनेटिव का मतलब टू के साथ, ठीक है ना, और बेर का मतलब के बिना।
इसके बाद देखते हैं, अब वो था ए, मतलब इन्फिनेटिव्स की बात कर रहे थे अपन, और इसी के अंदर यदि हम इसका पैसिव लेके जाते हैं, देखो यदि एक्टिव में आ गया तो ठीक है, पैसिव में देखो I was made to laugh, I was made to laugh, ठीक है ना, यहाँ टू जो है टू इन्फिनेटिव है, एक्टिव में ऐसा होगा, लेकिन पैसिव में क्या होगा, सॉरी एक्टिव, एक्टिव में तो ये होगा ही मेड मी लाफ, यानी यहाँ पर लाफ आ गया, मेड के बाद यानी मेक के बाद लाफ आ रहा है, तो इसका मतलब यहाँ टू इन्फिनेटिव नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि ये एक्टिव सेंटेंस है, लेकिन पैसिव में हम इसका यूज कर सकते हैं। ये वाला जो है ना पैसिव है, तो इसका पैसिव क्या होगा, मी जो है ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट को पहले लिखेंगे, मेड सेकंड फॉर्म है तो वॉज आ जाएगा, थर्ड फॉर्म मेड हो जाएगी, ठीक है ना। अब देखिएगा मेड के बाद जो है ना, जो है ना टू इन्फिनेटिव आएगा, टू आ गया और लाफ फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, पैसिव में ऐसा होता है। इसके बाद देखिएगा एक नोट और दे रखा है, after see hear feel watch we can use V one plus I N G, यानी इनके साथ हम V one plus I N G use कर सकते हैं, है ना। जब भी हम यूज करेंगे तो V one plus I N G use कर सकते हैं। कैसे? आई सा देम कुकिंग। अब देखिएगा सी इसमें से आया, ये वर्ब्स है, कुछ स्पेशल वर्ब्स है, उनके साथ ही बात कर रहा हूं मैं, है ना। अब ये कुक जो है वर्ब है, लेकिन वर्ब जो है ना या तो टू वन भी नहीं आएगा, यानी टू प्लस वी वन भी नहीं आएगा, इसके साथ आई एन जी फॉर्म ही आएगी। कौन सी फॉर्म आएगी? आई एन जी फॉर्म ही। वैसे ही वॉच आया यहाँ पे सेकंड फॉर्म, ठीक है ना। यहाँ पर जो है रनिंग आएगा, क्या आएगा? रनिंग आएगा। अब ऐसा ही कुछ इसी से रिलेटेड बेसिक सब मैं आपको बता रहा हूँ, डिटेल से नहीं बताया, लेकिन फिर भी इसके कुछ एग्जाम्पल्स जो आए हुए हैं एग्जाम में, ठीक है ना, आप देख सकते हैं। आई वॉच हिम फेल। अब अब कॉमन सेंस की बात है कि यहाँ वॉच आया है और वॉच ऐसी वर्ब्स है, ऐसी वर्ब है जिसके साथ टू इन्फिनेटिव नहीं आएगा, लेकिन वी वन आएगा। क्या आएगा? वी वन आएगा। ये नियम मैंने आपको बता दिया है। अब देखिएगा, आप देख सकते हैं यहाँ एसएससी में आया हुआ क्वेश्चन है ये, और यहाँ पे फेल लिखा हुआ है, एफ ई डबल एल, लेकिन फेल जो है टू फेल तो आ नहीं सकता, क्योंकि मैंने बताया आपको टू फॉलिंग कभी नहीं आता, या तो वी वन आएगा, ठीक है ना, टू के साथ फर्स्ट फॉर्म आ सकती है, आईएनजी नहीं आ सकता। दो, दो ऑप्शन तो हमारे पास गए। थर्ड ऑप्शन है नो इंप्रूवमेंट, इंप्रूवमेंट नहीं होगा क्या इसके अंदर? नहीं, सेकंड फॉर्म आ रही है, सेकंड फॉर्म यहाँ नहीं आ सकती। क्यों? क्योंकि ये वॉच है ना, वर्ब ऐसी है जिसके साथ वी वन आता है इन्फिनेटिव के अंदर, तो बेर इन्फिनेटिव होगा और फॉल आएगा। क्या आएगा? फॉल। इसी प्रकार से नेक्स्ट एग्जांपल जो हमारे सामने है वो ये है, the cruel lady made her step daughter to do all the household chores. देखिएगा इसमें ऑप्शन ये रहा, मतलब कौन से पार्ट में एरर है, फाइंड द एरर, जो क्वेश्चन आता है स्पॉटिंग एरर वाले क्वेश्चन इसी से रिलेटेड होते हैं। तो देखिएगा क्रूअल लेडी, अब इसके अंदर मेड आ रहा है और मेड ऐसी वर्ब है, यदि उसके साथ इन्फिनेटिव आ रहा है तो टू इन्फिनेटिव नहीं आएगा, बेर इन्फिनेटिव आएगा, यानी टू नहीं लगेगा, टू को क्या कर देंगे, साइलेंट कर देंगे, तो यहाँ पर ओनली बी आएगा, तो मतलब सॉरी डू आएगा, तो यहाँ बी ऑप्शन में एरर है। तो इस प्रकार से हम कर सकते हैं इसका सॉल्यूशन, ठीक है ना, ये हो जाएगा। इसके बाद देखो।
नेक्स्ट देखो, अब ये था इन्फिनेटिव, और इन्फिनेटिव के बाद आता है पार्टिसिपल्स। इन्फिनेटिव के बाद क्या आता है? पार्टिसिपल्स। यानी हम बात करें, थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे। हमने फाइनाइट वर्ब्स देखी पहले, ठीक है ना, यानी मैं पीछे जा रहा हूं थोड़ा सा। फाइनाइट वर्ब्स देखी और फिर फाइनाइट के बाद हमने देखी नॉन फाइनाइट वर्ब्स। क्या देखी? नॉन फाइनाइट वर्ब्स, है ना। और नॉन फाइनाइट वर्ब्स को हमने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया। पहला जो होगा वो होगा हमारा इन्फिनेटिव। इन्फिनेटिव को हमने डिटेल से पढ़ा, ठीक है। इसके बाद हमने देखा आ, कहने का मतलब पार्टिसिपल्स। अब देख रहे हैं हम पार्टिसिपल्स, क्या देख रहे हैं? पार्टिसिपल्स। अब इसके बाद आएगा जेरंड। क्या आएगा? जेरंड आएगा, ठीक है ना। ये आपने सुने होंगे लेकिन इनका डेफिनेशन, इनके बारे में थोड़ा सा नॉलेज नहीं है आपको, तो मैं बता रहा हूं आपको। ये दिखने में दिखते हैं, नाम ही कुछ ऐसा है इनका, बाकी है कुछ भी नहीं इनके अंदर, ठीक है ना। बिल्कुल आ, कर सकते हो आप, कोई बड़ी बात नहीं है इसके अंदर। देखो अब इसके अंदर हम देखेंगे, देखो इसके अंदर हम देखेंगे नॉन फाइनाइट वर्ब्स में हमने देखा इन्फिनेटिव, पार्टिसिपल्स और जेरंड, ठीक है। तो अब इसके बाद देखते हैं पार्टिसिपल्स। ये हमारा पार्ट है, ये हो गया, ठीक है ना। यदि आपको फिर भी समझ में नहीं आया तो आप पीछे जाके देख सकते हैं, आराम समझ आ जाएगा। इसके बाद देखते हैं पार्टिसिपल्स। देखो पार्टिसिपल्स में क्या होगा, अब यहाँ मैंने सीधा सीधा लिख रखा है आपको, यदि आप नोट्स बनाना चाहते हो तो आप लिख सकते हो आराम से। पार्टिसिपल्स को या तो वर्ब के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, यानी या तो ये वर्ब के रूप में होती है, है ना, या फिर या फिर एडजेक्टिव के रूप में, या एडजेक्टिव में, एडजेक्टिव के रूप में क्या होता है ये एडजेक्टिव मतलब या तो एडजेक्टिव के रूप में होता है या वर्ब के रूप में होता है, ठीक है ना। अब एडजेक्टिव के रूप में कैसे प्रयोग होता है इसका देखिएगा। एडजेक्टिव के रूप में या तो वी वी थ्री के रूप में यानी वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज होता है, या वी के साथ आईएनजी फॉर्म का यूज होता है। अब पार्टिसिपल जो है थ्री, मतलब यहाँ हम डिवाइड कर सकते हैं इसको थ्री पार्ट्स में। प्रेजेंट जो पार्टिसिपल होगा उसको हम V plus I N G, V one plus I N G का प्रयोग करते हैं इसमें, यानी वर्ब के साथ आईएनजी का प्रयोग करते हैं। और पास्ट में क्या होता है वी थ्री यानी वर्ब की थर्ड फॉर्म। वैसे पास्ट में ना बहुत सारे बच्चे पास्ट का नाम लेते हैं वी सेकंड, यानी वी की सेकंड फॉर्म का यूज करते हैं, वर्ब की सेकंड फॉर्म का। बट यहाँ सेकंड फॉर्म का यूज नहीं होगा, यहाँ होगा क्या, थर्ड फॉर्म का यूज होगा। कहीं पर भी आपको केवल थर्ड फॉर्म का यूज दिखाई दे रहा है, है ना, तो उसके बाद वो पार्टिसिपल है। अब इसके बाद देखते हैं परफेक्ट। परफेक्ट पार्टिसिपल किसको बोलेंगे, जिसके अंदर हैविंग पहले आए और उसके बाद वी थ्री आए, वर्ब की थर्ड फॉर्म आए, उसको हम बोलेंगे परफेक्ट पार्टिसिपल। इसके कुछ एग्जांपल्स मैं पेश करूंगा आपके सामने, तो देख सकते हैं। अब देखो यहाँ जो मेन सीखने की बात ये है हमारे सामने कि यहां मैं आपको बता रहा हूं कि इसके अंदर जो डेफिनेशन है।
देखो इसके अंदर पार्टिसिपल्स को या तो वर्ब के रूप में इस्तेमाल किया जाता है या, या एडजेक्टिव के रूप में। अब एडजेक्टिव के रूप में होता है तो या तो यहाँ वी थ्री आएगा या फिर वी के साथ आईएनजी आएगा, यानी या तो वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करेंगे या फिर वर्ब के साथ आईएनजी का। जैसे मान लो मैंने लिखा गो, गो तो फर्स्ट फॉर्म है, गो की जो थर्ड फॉर्म होगी गॉन होगी, है ना, और फिर जो आईएनजी फॉर्म होगी गोइंग होगी, यानी इसी प्रकार से। अब हो सकता है ये गोन वी की थर्ड फॉर्म भी हो, ठीक है ना, गोइंग जो है वो एडजेक्टिव हो या गोन एडजेक्टिव का काम कर रहा हो, तो वहां पर हम इसका प्रयोग करेंगे, ध्यान रखना। अब देखो ये मैंने बताया आपको पार्टिसिपल जो है थ्री टाइप से, यानी प्रेजेंट पार्टिसिपल होगा वी के साथ आईएनजी आएगा, पास्ट में क्या होगा वी के साथ थर्ड फॉर्म आएगा, यानी वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, और परफेक्ट में हैविंग प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। ऐसे एग्जांपल्स आपने देखे होंगे, वो होते हैं पार्टिसिपल्स। इसके बाद चलते हैं आगे थोड़ा सा। अब देखो इसके यूजेस कहाँ कहाँ होते हैं वो भी हम देख रहे हैं। प्रेजेंट का जो यूज होगा वो कहाँ होगा, देखो प्रेजेंट पार्टिसिपल का यूज कहाँ होता है, प्रेजेंट पार्टिसिपल का जो यूज होगा हमारे कहाँ होगा, देखो इन फर्स्ट जो यूज है in continuous tenses. Continuous tenses में हम इसका प्रयोग करते हैं। जैसे मैंने लिखा Ram is cooking food, Ram is cooking food. देखो यहां कुक के साथ आईएनजी लग रहा है, इसका मतलब ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है। कौन सा पार्टिसिपल है? प्रेजेंट पार्टिसिपल है, यानी वी के साथ आईएनजी आ रहा है, इसका मतलब ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है। अब इसको ये नहीं बोलेंगे कि प्रेजेंट में यूज हो रहा है इसलिए प्रेजेंट पार्टिसिपल बोल रहे हैं, नहीं, क्योंकि ये we one है और we one के साथ आईएनजी लगा हुआ है, इसलिए इसको हम क्या बोलेंगे, प्रेजेंट पार्टिसिपल बोलेंगे। ठीक है, तो यहां पर जो आईएनजी फॉर्म आ रहा है इसी वजह से हम इसको बोलेंगे प्रेजेंट पार्टिसिपल। ठीक है, इसके बाद देखिएगा टू से है ना, ये इंफिनिटिव है, चेंज नहीं होगा कहीं पर भी, देखिएगा ये भी इंफिनिटिव है। ये ट्राइंग जो है ना फाइनाइट वर्ब हो सकती है, ये फाइनाइट वर्ब हो सकती है, बट ये क्या है, टू इंफिनिटिव है। ठीक है ना। इसके बाद देखिएगा अब प्रेजेंट पार्टिसिपल यहाँ पर मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी का प्रयोग हो सकता है इन कंटिन्यूअस टेंसेज में, है ना, प्रेजेंट या पास्ट में जो भी होगा। यहाँ पर आईएनजी का प्रयोग हो रहा है, इसका मतलब ये कंटिन्यूअस टेंसेज में है, तो इसको हम बोलेंगे प्रेजेंट पार्टिसिपल, ध्यान रखना। अब ये हुआ कंटिन्यूअस टेंस में, पहला जो यूज है इसका कंटिन्यूअस में होगा। सेकंड जो यूज है वो किसमें है, एज एन एडजेक्टिव, एक एडजेक्टिव के रूप में। किसके रूप में? एडजेक्टिव के रूप में कहाँ होता है। अब देखो पहले एडजेक्टिव को समझने का प्रयास करेंगे। अब ये भी हम लेके चलेंगे कि एडजेक्टिव क्या होता है। देखो नाउन प्रोनाउन सुना होगा आपने, नाउन का मतलब होता है किसी व्यक्ति वस्तु का नाम, ठीक है ना, व्यक्ति या वस्तु का नाम या जो भी आपको दिखाई दे रहा है उसको बोलते हैं। अब जो उसकी विशेषता बताएगा उसको एडजेक्टिव बोलते हैं। जैसे डॉग जो है ना, डॉग एक नाउन है, लेकिन इसके पहले यदि मैंने लिख दिया ब्लैक डॉग, तो यहां पर इस डॉग की जो डेफिनेशन है ना, डॉग की जो क्वालिटी है ब्लैक बता रहा है, और इस ब्लैक जो वर्ड है ना ये एडजेक्टिव है। क्या है? एडजेक्टिव है। और एडजेक्टिव होने की वजह से यहां पर जो डॉग है ना, डॉग की क्वालिटी बता रहा है, तो डॉग की क्वालिटी बता रहा है, तो ये ब्लैक है ना क्या हो गया? एडजेक्टिव हो गया। इसी प्रकार से आईएनजी फॉर्म में we one, we one के साथ आईएनजी लगा हुआ होगा और वो किसी नाउन से पहले होगा जो किसी की विशेषता बता रहा होगा, वहां पर हम इसका प्रयोग करते हैं, वहां पर भी हम इसको हम क्या बोलेंगे? पार्टिसिपल बोलेंगे। देखो यहां, it was an inspiring tale. Tale का मतलब होता है कहानी, स्टोरी। टेल का मतलब क्या होता है? स्टोरी या कहानी। अब देखो कहानी तो नाउन है, लेकिन इसके पहले इंस्पायरिंग स्टोरी बता रहा है, मतलब प्रेरित करने वाली, तो इंस्पायर वर्ड जो है ना इसकी विशेषता बता रहा है। तो यहां पर ये क्या है? एडजेक्टिव है। क्या है? एडजेक्टिव है। ध्यान से आप समझोगे तो समझ में आएगा। यानी, अ, हिंदी में आपने सुना होगा विशेषण, यानी किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले जो शब्द होते हैं वो विशेषण होते हैं। तो यहाँ पर टेल जो है वो नाउन है, नाउन की जो, अ, विशेषता बता रहा है वो क्या है? इंस्पायरिंग है। ओके दोस्तों, इसी के बाद आगे बढ़ते हैं, तो ये एडजेक्टिव के रूप में यूज हो रहा है। इसके बाद देखेंगे barking, a barking dog. Dog जो है नाउन है। अब भौंकने वाला कुत्ता जो है ना इसकी विशेषता बता रहा है, ये क्या है? एडजेक्टिव हो गया, ठीक है ना। तो यहाँ पर भी ये बार्क में वैसे बार्क का मतलब भौंकना होता है, वैसे बार्क का मतलब क्या होता है? भौंकना होता है, लेकिन इसके साथ आईएनजी लगा हुआ और ये एडजेक्टिव का काम कर रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पे एज एन एडजेक्टिव उसका यूज हुआ है। नेक्स्ट देखो, समझ आ गया मेरे हिसाब से। देखो एक मिनट, ये रह गया अपना। देखो पास्ट, ये प्रेजेंट पार्टिसिपल हमने देखा, पास्ट पार्टिसिपल में क्या क्या होता है देखिएगा। पार्ट पा, पास्ट पार्टिसिपल जो होगा उसमें वी थ्री का यूज होता है, मैंने बताया था, यानी वर्ब की थर्ड फॉर्म का। जैसे टेक यानी फर्स्ट फॉर्म होती है टेक, और इसकी सेकंड फॉर्म होगी वो क्या होगी? Taken, sorry third form taken होगी, क्या होगी? टेकन। और सेकंड फॉर्म जो होगी वो क्या होगी? टुक होगी। ये सेकंड फॉर्म, ये फर्स्ट फॉर्म, और ये क्या होगी? थर्ड फॉर्म। और थर्ड फॉर्म का यूज आपको कहीं नजर आ रहा है, इसका मतलब वो पास्ट है। अब ये थर्ड फॉर्म कहां कहां यूज होती है ये हमें पता होना चाहिए पास्ट में ना। तो पास्ट में क्या सभी कहीं पर भी यदि यूज हो रही है तो इसका मतलब वहां पर वो पार्टिसिपल है, पास्ट पार्टिसिपल बोलेंगे। अब कुछ बच्चे बोलेंगे सर पास्ट तो पास्ट होता है जिसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है, लेकिन यहाँ पर हम टेंस की बात नहीं कर रहे, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं पार्टिसिपल्स के। तो पास्ट जो पार्टिसिपल है इसका नाम दिया वी थ्री के नाम से, कहने का मतलब यहाँ पर वी थ्री आएगा, कहीं पर भी वी थ्री आ रहा है। अब ये यूज कहाँ कहाँ होता है देखो, एक तो परफेक्ट टेंस में होता है, पता होगा आपको, प्रेजेंट परफेक्ट हो गया, पास्ट परफेक्ट हो गया, फ्यूचर परफेक्ट हो गया, सब में वी थ्री आता है। क्या आता है? वी थ्री, वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। ही हैज रिटर्न, रिटर्न देखो यहाँ पर वी थ्री है, ये सब्जेक्ट हो गया, ये हेल्पिंग वर्ब है, ये मैन वर्ब की थर्ड फॉर्म हो गई, इसका मतलब ये क्या है? परफेक्ट टेंस में यूज हो रहा है, है ना। इसी प्रकार से और भी एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे I had आई हैड कुक्ड, है ना, यानी हैड जो है ना पास्ट परफेक्ट का है। हैड किसका है? पास्ट परफेक्ट का है, ठीक है। तो ये पास्ट परफेक्ट का है, तो इसके साथ क्या हो गया, वर्ब की थर्ड फॉर्म आ रही है, तो इसका मतलब परफेक्ट में भी इसका यूज किया जाता है, ठीक है। अब देखो आगे दूसरा यूज, फर्स्ट जो यूज हमने देखा किसमें, परफेक्ट टेंसेस में। सेकंड जो यूज है पास्ट का, पैसिव टेंसेस में भी यूज होता है। आपको पता होगा पैसिव बनाते हैं तो फाइव गोल्डन रूल्स को हम फॉलो करते हैं। फर्स्ट जो गोल्डन रूल होता है वो ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाते हैं। दूसरा जो होता है आवश्यकता, मतलब अकॉर्डिंग टू जो भी टेंस के अकॉर्डिंग हम उसको हेल्प, हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं। और फिर थर्ड जो रूल होता है वो होता है हमारा वी थ्री का यूज करते हैं, वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं। सब में वी थ्री का यूज किया जाता है। इसका मतलब वी थ्री यानी वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग पैसिव टेंस में भी किया जाता है। तो यहां पर ये जो पास्ट पार्टिसिपल है वो पैसिव में भी यूज होता है। और वही जैसे हमने अभी प्रेजेंट पार्टिसिपल को देखा, प्रेजेंट पार्टिसिपल का मतलब हो गया मेन वर्ब के साथ आईएनजी का प्रयोग, और पास्ट पार्टिसिपल में हो गया वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग। अब वो जो आईएनजी फॉर्म है वो एडजेक्टिव का वो भी काम करती है और वी थ्री भी एडजेक्टिव का काम करता है। जैसे the boy got his leg injured. अब देखो boy got his leg injured, जो इंजर्ड है ना यहाँ वी थ्री है, यानी अब वी थ्री जो है यहाँ पर ये एडजेक्टिव का काम कर रहा है। इसी प्रकार से ब्रोकन चेयर, चेयर जो है टूटी हुई है, तो यहाँ पर जो ब्रोकन है ना वो वर्ब की थर्ड फॉर्म है, जबकि यहाँ पर वर्ब का काम नहीं कर रही है, लेकिन ये पार्टिसिपल का काम कर रही है, पास्ट पार्टिसिपल का। तो ये नाउन हो गया और नाउन की विशेषता बताने वाला क्या हो गया, ठीक है ना, ब्रोकन हो गया। इसी प्रकार से और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स है, जैसे स्पोकन इंग्लिश। देखो इंग्लिश क्या है, नाउन है यहाँ पर, और जो स्पोकन है ना ये क्या है, स्पीक की थर्ड फॉर्म है, तो इसका मतलब यहां पर भी ये क्या है, पास्ट पार्टिसिपल है। क्या है, पास्ट पार्टिसिपल है। इसी प्रकार से रिटर्न लेटर, रिटर्न लेटर आ गया, इसका मतलब वी थ्री है और लेटर जो है नाउन है, तो ये क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया। अब ये एडजेक्टिव वी थ्री जो है एडजेक्टिव का काम भी करती है। तो ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से हमने बात की प्रेजेंट पार्ट, प्रेजेंट की, पास्ट पार्टिसिपल की, और आगे जो हो गया हमारा परफेक्ट पार्टिसिपल रह गया। अब परफेक्ट पार्टिसिपल है वो हम नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे। और यदि आपको इसमें कोई डाउट है, ठीक है, तो आप बेझिझक आप हमारे को comment कर सकते हैं। हमारा Telegram चैनल भी आपको लिंक में दे रखा है और comment बॉक्स में भी आप comment कर सकते हो। आपकी जो भी, जो भी प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन किया जाएगा, ठीक है। ठीक है, हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी, और जो भी स्टूडेंट्स हैं जो तैयारी कर रहे हैं CET, LDC, SSC, उन सभी बच्चों को भी बताइएगा कि क्लासेज जो है कंटिन्यू है और इंग्लिश की स्पेशल क्लासेज, मैथ्स की, जीके की, सबकी क्लासेज आपकी चल रही है। थैंक यू दोस्तों, फिर मिलेंगे। Thank you.